ये डूगरी की कवित्री है तो प्रिसी राज जी ने खुद मुझे डूगरी का ही लोगित सुना दिया तलू फटै सी लेना, अंबर फटै किया सी ना, खसम मरे जी लेना, यार मरे किया जी ना कपड़ा फटे, कपड़ा फटे तो सी लूँ, आसमान फटे तो कैसे सीूँ, खसम मरे तो किसी तरह जी लूँगी, पर यार मरे तो कैसे जी लूँगी दोगरी सुनकर मैं बड़ी प्रसन्न हुई, पर सीधे साधे पहाणियों की बेबाकी को इस तरह पेश करते हुए, मैं थोड़ा दुखी भी हुई, मैंने सोचा, हमारे हजारों लोग गीतों में से, क्या इन्होंने यही सुनाए तब मैंने उनको थोड़ा सा डांट भी दिया, मैं चोटी थी बड़ी, पर डांटने में मैं शुरू से ही उस्ताध रही हूँ, तो और फिर मैंने उनको डोगरी के ऐसे ऐसे लोग गीतों की दो दो चंद सुनाए कि वो परसन्न हो गए, मैंने कहा ये आप किसी को मत तो ठीक है, क्योंकि सादा लोग हुआ करते थे और जो वो सोचते थे लोग गीतों में वही होता है, लोग गीत का अर्थ ही ये है, जो लोग रचे वो लोग गीत, डोगरी भाशा की लिपी के पुराने मूने, तामर पत्रों, सरकारी संदों, हुक्म नामों, चिठियों, वसोली वाप पहाडी पेंटिंग्स के चित्रों में लिखे हो, बिलते हैं, तकरीबन 1930 तक मातरी भाशा डोगरी की मौलिक साहिते को, मातरी भाशा डोगरी को मौलिक साहिते के योग नहीं समझा गया, जैसे भाशा नहों, घर की बहू हो, जिसे चार दिवारों में रखना जरूरी है, डोगरी का वो पहला कभी जिसकी रचना हमें उनके नाम से मिलती है, वो हैं देवी दत, जिनें प्यार से हम कभी दत्तू के नाम से जानती है, अठार्मी सदी के अंत में हुए ये कभी मुखे तहा ब्रजभाशा में लिखते थे, ब्रजभाशा में उनका स्तोत उत्र भारत में भी प्रस्चित रहा, आप लोगों ने अपनियों दादियों नानियों से सुना होगा, कमलनेतर कटि पितांबर अधर मुरली गिरिधरम, मुकुट कुंडल करल कुटिया सामरे राधे वरम उन्होंने जब डोगरी में लिखा तो यूं लिखा, कि लिया बत्तना छोड़ी दिता, इन्दै साथ हैं साथ हैं पर ही लेओ नी पानी, मैंने अकेले घूमना अब छोड़ दिया है, अब इन सब के साथ पानी भरने जाती हूँ डोगरी में कवी के नाम के साथ मिलने वाली ही पहली रचना है, 1990 में संस्कृत और ब्रजभाजा के साथ साथ के कवियों ने डोगरी की छिटपुट रचनाई भी की, पर हमें अधिक कुछ नहीं मिला उसी समय कवी गंगा राम का सूखे इलाके कंडी में ब्याही एक लड़की की बारे में लिखा ये बहुत ही मारमिक गीत मिल सका है बाजरे दी राखी करी, दंगर चिराई करी, चिडियां डोवारी करी किया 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 कतना बाजरे की राखी करते हुए, गाय गोरू चुराते हुए, चिडिया पखेरू उड़ाते उड़ाते, मैं चर्खा भी कैसे कातू, एक कोस चल कर पानी भर कर लाऊं, पत्थरों में पैर तुडवाऊं, धक्की के दुख सकी, किसे जा कर बताऊं बीसवी सदी के पहले चालीस वरसों के भीतर, डोगरी में लिखने वाले दस एक कभियों के नाम हमें मिलते हैं, इन नामों में डोगरी भाशा को उंगली पकड़ कर चलना सिखाने में, पंडित हरदत शास्त्री का बड़ा यूगदान रहा है, शास्त्री जी रगुनात मंद मंदिर में कथा वाचक थे, आप लोगों में से जो भी जम्मू गए होंगे, रगुनात मंदिर जरूर गए होंगे, इन नामों में डोगरी भाशा को उंगली पकड़ कर चलने वालों में, पंडित हरदत शास्त्री का बड़ा यूगदान रहा है, शास्त्री जी रगुनात मंदिर में कथा वाचक थे, कथा करने के बाद, वो बाद में स्वरचित डोगरी गीत पढ़ा करते थे, जिनके लालच में लोग कथा सुनने में आ जाते थे, और काफी भीड रहती थी, शास्त्री जी के डोगरी गीतों में उस समय के डोगरी जीवन के कमजोरियां, में पेश किया होता तो सुनने वालों की जुबां पर तुरंट चड़ जाता 1940 में दूसरी भाशाओं में लिखने वाले डोगरी लेको की कलम से डोगरी अक्षर ज़रने के लिए बैचायन होने लगे 1944 के बसंत पंचमी का वो सुहावना दिन था जब कुछ लोगों ने डोगरी ही में लिखने का आवान किया प्रफेसर रामनात शास्त्री, दीनू भाई पंक, चित्रकार संसार चंद और कई लेकों ने अपनी भाशा को उपेक्षा के मलबेद में से निकाल कर प्रतिश्चित सिंगासर पर बिठाने का एहद कर लिया चमू के दिवान मंदर बद्री नात मंदर में दुपहर को जब सब मिलकर बैखते और एक दूसरे की डोगरी रिजनाई सुनते तो सब को आनंद आ जाता बसंत पंचमीही के एक दिन डोगरी लेकों ने डोगरी संस्था की नीव रखी जिसमें हर तर्फ से डोगरी प्रेमी आज उटे आज हमारे पास साहित्य की हर विधाम की हजारों पुस्तके हैं साहित्यक आदमी ने 1979 में डोगरी को मानिता दी थी एक दो बार छोड़ दे तो हर बरस साहित्यक आदमी के पुरुसकार की योगे डोगरी की किताब रही है आज डोगरी के पास कविता, कहानी, उपन्यास, संस्वरन, जीवनिया, लेख यात्रा, संस्वरन, सब कुछ है जो भारत की किसी भी भाशा के साथ खड़ा हो सकता है इसमें हमें रियासत की कल्चल लग आदमी का ने भी बड़ी सहायता की है कल्चल लग आदमी ने डोगरी लोग गीतों की पचीस पुस्तके छपी बीस के करीब लोग कथाओं की पुस्तके हैं और अभी भी कई लोग गीत कहानिया पहाणों की तोहों से बाहर आने के लिए कुल बला रही है। 1967 में अपनी कविता की पहली पुस्तकी भूम का लिखवाने जब मैं दिनकर जी के पास गई। तब उन्होंने लिखा डोगरी के गीत कितने विलक्षन होते हैं। आज कल ये देखकर मैं दंग हूँ। डोगरी की सहज कवित्री पदमा सचदेव का मैं बड़ा उपकार मानती हूँ कि उन्होंने मेरे घर आकर मुझे इस अध्भुत अध्यात्मिक संपत्ति का ग्यान कराया। जो डोगरी में बिखरी पड़ी हैं। डोगरी धन्य हैं। ना जाने इसके भीदर कैसे कैसे रतन चिपे हुए हैं। हिंदी को उन सभी लेखकों से परिचित होना चाहिए जो पहाड जैसी इस सुन्दर भाशा में लिखते हैं। मैं इस से लंबा भाशन नहीं दे सकती। क्यूंकि बातों का भाव होने पर ही लोग भाशन देते हैं। और भाशन लिखने में बड़ी तकलीफ होती है। हम लोग जब भी कलम उठाते हैं या साहिते के बारे में कुछ लिखते हैं। और मैं तो जब कलम उठाते हूं गीत लिखती हूं डूगरी कमीता लिखती हूं आपको एक दूघरी के कमीता संदाती हैं। लोग गीत बिलक्षन होते हैं ये दिनकरजी ने लिखा मैं कोशिश करती हूँ एक दो लाइन आपको सुनाओं ये लोग गीत है योगी मेरे घर आओ मैं तुमें आसन दूंगी तुम बैठो और मुझे मेरे मैके की बात सुनाओ बिनना ले जोगिया बेड़ेया जोगिया मेरे प्योके दी गल सुना जोगिया बिनना ले बेड़ेया बिनना ले जोगी जाई बैठा दूर आनी है ओ मेरा मन नहीं लगदा पानी है हो मेरा कड़ा दूबी डूबी जा जोगिया आथ रसी खुबी खुबी जा जोगिया बिनना ले जोगिया बेड़ेया जोगिया ओ मेरे प्योके दी गल सुना जोगिया बिनना ले गीत खत्म होई है। धन्यवाद देखिए इसका अर्थ है योगी तुम मेरे आंगन में आओ मैं तुम्हें बैठने के लिए चटाई दूंगी और बैठ कर मुझे मेरे मैक्के की बात सुनाओ शादी तु हो जाती है लड़कियों की लेकिन जहनी तौर पर वो मैके में ही रहती है तो योगी दूर जाकर बैठ गया है वो कहती है मेरा पान भरने में मन नहीं लगता मेरा घड़ा डूब डूब जाता है मेरी रसी हाथों में खुब खुब जाती है योगी तु आ, मुझे मेरे बैके की बात सुना इतने लोग गीत हैं हमारे पास रोग इतने सुन्दर हैं और मैं कभी गाती भी बहुत अच्छा थी अब मतलब है, ये वक्त मेरा सोने का है जबके मैं जाक कर आप लोगों को बाशन दे रही हूँ तलब का मतलब आप सब लोग समझते हैं न, पगार नहीं तलब छोल दी है, तलब छान दी है, तलब आन दी है मिगी तेरा नेड़ है, तुगी मेरा नेड़ है जदू एक बत्ताच दौ मानूएंगी निथों दाधना बिद लंगने दा रस्ता तलब, यह मैंने डोगरी में पढ़ा, अब मैं इसका तरजुमा करती हूँ तलब मत्ती है, तलब छानती है, तलब लाती है तुम ही मेरे पास, मुझे तुमारे पास जब एक राह में दो लोगों के गुजरने की राह नहीं होती शाम गिरने से हर रोज जरा सा पहले मेरी डोड़ी की दहलीज पर जब रोशनी होती है धलते दिन की रश्मियां रह रह कर मेरे गदमों के पास आकर सुस्ताती है तब मुझे यूँ लगता है जैसे सब जगा आग लग गई हो यही रोशनी है जो रोज आती है मेरे पाउं छूती है, मुझे पूछ पूछ रहती है तुम क्यों खड़ी हो, किसके लिए खड़ी हो, कोई आया है क्या तेरे पास क्या है, मेरे पास क्या है लिखा हुआ वर्क, रंगा हुआ वर्क, मिटा हुआ वर्क, तेरे लहू के साथ, मेरे लहू के साथ खत्म हो गई एक कविता है, जाल सुनो, सुनो तो सही, ये डोगरी की कविता है, जिसके लिए मैंने ट्रांसलेट किया है इसको, और मैं अच्छी ट्रांसलेट रहूँ सुनो, इसलिए कई लोग उसको हिंदी कविता कहके छाप देते हैं, तो फिर मैं बहुत जगडा करती हूँ कि ये डोगरी की कविता है, तो अगर मैं अच्छी ट्रांसलेटर हूँ, तो इसका मतलब ये थोड़ी है, इसको आप हिंदी ही मना दो हलाके हिंदी हमें बड़ी प्रिय है हमारे एक शायर ने लिखा है हिंदी हमारी दादी है तो डोगरी हमारी माँ है दादी का अपना स्थान है और माँ का अपना स्थान है जाल कविता है सुनो, सुनो तो सही मेरे आस पास बंधा हुआ ये जाल मत तो मैंने सारी उमर इसमे से निकलने का यत्र किया है इससे बधा हुआ ये कांटा कांटा मेरा परिचित है पर ये सारे ही कांटे मेरे देखते देखते उगे हैं रात को सोने से पहले मैं इनके कोमल बालों को हाथों से सहला कर सोई थी और सुबह उठते ही इनके वो मूँ तीखे हो गए है तो किसका दोश है सुनो मिन्नत करती हूँ सुनो तो सही इसे फूलों की जरूरत नहीं है उनके रंगों को देखकर जो खुशी होती है वो नजर अब किसी के पास नहीं रही इस जाल की खुश्बू मेरी सांसों में बंद गई है मैं फूलों को लेकर क्या करूँगी सुनो मैं तुमारी मिन्नत करती हूँ मेरा जाल मत काटो मुझे परबस रहने दो मुझे इस जाल के भीतर बड़ा ही चैन मिलता है मित्र इसमें से निकलने के जितने भी हीले इसके बीच में रहकर मुझे सुझाई देते हैं इसके बाहर सुझाई नहीं देते ये उम्र की कठिन बेला मुझे काटने दो इस जाल की भीतर दब कर चलो आप दूर हो जाओ जाल के कांटों के बहुत से मुँ मेरे कलेजे में खुबे हुए है जाल काटते ही अगर ये मुझ में तूट गए तुम मत पूछो क्या होगा बुजरुक कहते हैं तूटे हुए काटों का बड़ा दर्दूरत है ये एक नजमें तीसरा मोर्चा लड़कियों के लिए खास दोर से बच्चा पैदा करने की असा है पीडा मैका छोड़ने का मलाल बेगरी भोगने की तरासदी अपनी बेटी को ये संपत्ती दे कर कोई भी माखुश नहीं होती रोते रोते दूसरी स्त्री को चुप कराती स्त्री ने मैके की दहलीज भुलाने को कहा मैके को भुलाए बगार तुम तुलसी के आंगन की तुलसी के साथ नहीं उख सकती मा का पती अफसर था अफसर से बड़ा उसके लिए कोई न था उसने अपने पोरों की कमाई से बेटी को अफसर बनाया फिर निश्चिन्त हो गई, बेटी ने सोचा, क्या बताओं मा को, अब स्री तीसरा मोर्चा है बाकी सब वैसा ही है, जैसा कि था, एक स्री पहले एक मोर्चे पर लड़ती थी अब दो पर लड़ती, लड़ रही है, ये लड़ाई तीसरे मोर्चे की है जो भी जहां जहां से भी आया हूँ, अपना गाओं उसे बहुत याद आता है मतलब है, मैं तो जहनी तोर पर अपने गाओं में ही रहती हूँ और जब भी नजम कहनी होती है, हम लोग वहां की पंडित है, पहाड एक दिया था हमें और राजाओं ने घर बनाने के लिए, तो पहाड की उंची चोटी पर बैठ कर हमेशा मैं नजम कहती हूँ और मुझे लगता है, आसमान कुछ नीचे जुकाया है, अब मैं इसको पकड़ू तो नीचे कीच भी सकती है गाउं अपना, जब कभी गिरती है सांज वैसी ही, तभी स्मृतियों में कौंदता है गाउं अपना तूटकर गिरती है सांज गाउं की चोपाल में, तूटकर कोई बुलाता लाड़ वाले नाम से तब मेरे ख्यालों में, शाम को भूनी जाती मक्का की सुगंध बोराने लगती रसा फानती कन्याएं पैरों में से उठाती है ताल तेरा ताल जानने वाली इन कन्याओं की कसकर की गई चोप्रियां कपड़े धोने वाले डंडे की तरह उचलती हैं आगाश में उलच जाती हैं टापने वाली रसी से खटे कचालूं के पते चाटता कोई मिर्चों का मारा सीसी करता चड़ जाता है कंदे पर दोनों तरफ से भीच कर कहता है शाम को ए दीदी चलो घर चले मेरे ख्याल में काफी हो गया और है जी अच्छा एक मेरी नज़र में मौम बत्ती जल रही है मौम बत्ती घुल रही है मौम बत्ती सहेज रही है रोम रोम देह का मौम बत्ती बन गई है एक कटोरी मन के आंगन में पिघलती एक गुरी पिघली हुई देह को संभाल कर रखती है ये अपना ही गला हुआ मांस जूचकती है जोती डगमगाई है पर बुजी नहीं उड़ रहे हैं बार इसके अंग अंग गायल इसके बहर ही मोमी ये धारा रखी थी सेज कर धेर लगा मांस का कदमों में इसके तो भी देती रोशनी अपने ही मुर्दे पर नाचती है ये देह अपनी ही जला कर जीती है ये मोम बद्ति एक स्त्री का रूप है कई करोड़ों मंदिरों में जल रही ये दूप है बहुत बहुत धन्यवाद मुझे जिन लोगों ने यहां बुलाया ये लड़की केदार जी की केदार नाथ सिंग हमारे बहुत बड़े कवी है और मैं उनको अपना छोटा भाई कहती हूँ थोड़े से उमर में बड़े हैं उससे फर्क नहीं पड़ता तो ये उनकी बेटी है तो मैं आप लोगों सबसे मिलकर बड़ी प्रसंद हुई हूँ क्योंकि जितने भी बच्चे यहां बैठे हुए हैं वो सब जगे हुए हैं और मैं सोई हूँ आप यूँ ही पदमा स्री नहीं है पदमा सजदे मरम आपके बाद हम अमंत्रित करते हैं मड़ाम डक्टर अनामिका जी को आप भी हमें कुछ अपने कविताओं से अनंदित करें विद्वानों को, दोस्तों को, गुरुजनों को आदाब और नमस्कार करती हुई मैं NCRT में आई हूँ तो पार्ट शाला जो हम लोगों के गाओं की या कस्बे में की होती है वहाँ पार्ट क्या पढ़ाये जाते है वहाँ से शुरू करती हूँ भाशा की राजनीत क्या होती है उसके आभाज के लिए इसका शीर्शक है बे जगह अपनी जगह से गिर कर कहीं के नहीं रहते केश, औरते, और नाखून अनवे करते थे किसी श्लोग का ऐसे हमारे संस्कृत टीचर और मारे डर के जम जाती थी हम लड़कियां अपनी जगह पर जगह, जगह क्या होती है यह वैसे जान लिया था हमने अपनी पहली कक्षा में ही याद था हमें एक-एक अक्षर आरंभिक पाठों का राम पार्शाला जा राधा खाना पका राम आबताशा खा राधा जाडू लगा भाईया अब सोएगा जाकर बिस्तर बिचा आहा नया घर है राम देख यह तेरा कमरा है और मेरा ओ पगली लड़कियां हवा धूप मिट्टी होती है इनका कोई घर नहीं होता उनकी होती है भला कौन सी जगा कौन सी जगा होती है ऐसी जो छूट जाने पर औरत हो जाती है कटे हुए नाखूनों कंगी में फस कर बाहर आये केशों सी एकदम से बुहार दी जाने वाली घर छूटे दर छूटे छूट गए लोग बाग कुछ प्रशन पीछे पड़े थे वे भी छूटे छूटती गई जगहे परंपरा से छूट कर अब्या लगता है किसी बड़े क्लासिक से पास कोर्स बीये के प्रशन पत्र परछिट की छोटी सी पंक्ति हूँ चाहती नहीं लेकिन कोई करने बैठे मेरी व्याख्या सप्रसंग सारे संदर्भों से उड़कर सारे संदर्भों के पार मुश्किल से उड़कर मैं पहुची हूँ ऐसे ही समझी पढ़ी जाऊं जैसे तुकाराम का कोई अधूरा अभंग दूसरी कविता के शीशेख है नमक नमक दुख है धर्ती का और उसका स्वाद भी धर्ती का तीन भाग नमकीन पानी है और आदमी का दिल नमक का पहाड कमजोर है दिल नमक का कितनी जल्दी पसीच जाता है गड़ जाता है शर्म से जब फेकी जाती है थालिया दाल में नमक जरा कम या जरा तेज होने पर वो जो खड़े है न सरकारी दफ्तर शाही नमकदान है बड़ी नफासत से छड़क देते हैं हर दम हमारे जले पर नमक जिनके चेहरे पर नमक है पूछिए उन ओर्टों से कितना भारी पड़ता है उनको उनके चेहरे का नमक जिन्हें नमक की कीमत करनी होती है अदा उन नमक हलालों से रंज रहता है माहा सागर दुनिया में होने न दी उन्होंने क्रांतियां रहम खा गए दुश्मनों पर गांधी जी जानते थे नमक की कीमत और अम्रूदों वाली मुनिया भी दुनिया में कुछ और रहे न रहे रहेगा नमक इश्वर के आशू और आदमी का पसीना यही वो नमक है कि जिससे थिराई रहेगी यह दुनिया पदमा जी ने जोगियों की बात कही तुम्हें सोच रही थे कि भारत में अलग-अलग हिस्सों में जोगी अलग-अलग बानों में गए पंजाब में गए तो सूफी संतों की बाली बोलते हुए गए यह जोगी और फकीर इनके हाँ गए तो अलग तरह से बोले और हमारे यहाँ जब गए पूरब में तो उस संदर में मैंने कविधा निकाली इनकी सुन के निकाली आपने भरत्रीहरी की कहानी सुनी होगी ना कुछ लोगों ने सुनी होगी ना अमरभल की कहानी जो उन बच्चों ने नए बच्चों ने नहीं सुनी होगी उसका सारांश यह है कि एक राजा अपनी राणी को बहुत चाहता था उसको किसी ने अमरभल दिया तो वो अमरभल उसने कहा मैं क्या करूंगा जी कर राणी को उसने दिया राणी किसी से प्रभावित थी किसी और से उसने कहा वो सेना पती है यह पहरेदार है जो भी है बहादूर है उसका जीना जरूरी है उसने उसे दिया वो किसी और से अनुरक्त था, नर्थकी से, उसने दिया, उसको नर्थकी ने कहा, मेरा अजीवन योही ऐसा है, मैं जीकर क्या करूँगी, राजा सब का रक्षक है, राजा के पास फल पहुंच गया, उस पर लेकिन कहते हैं कि राजा जो इतना अनुरक्त था अपनी रानी से, उसका दिल भटा, भटके टुकड़े-टुकड़े हो गया, और वो जोगधार के निकल गया, राजा भरत्रिहरी और रानी किमिंगला की कहानी, हमारे यहां गोरखपुर से जब से नचोटी थी, तो वैशाली एक्सप्रेस चेली, वैशाली एक्सप्रेस में कभी-कभी गोर भिक्षा देदे माई, बहुत कनफटे जोगी देखें हैं बच्पन में, सारंगी पर गाते गाथा, पिंगला रानी और राजा भरत्रिहरी की, घेर कर उन्हें रोने लगती थी और ते मुहले की, खास कर वहाँ जहां राजा अपनी ही रानी को कहते थे माई, एक दिन डरते हुए मैंने नानी से पूछा, एक अमर फल पर इतना बवाल, क्या कोई अपने सक्खा को अपने हिस्से का कुछ अच्छा सा दे भी नहीं सकता, नानी ने घबरा कर मेरे मूँ में अपना आचल ही ठूस दिया, बहुत बोलती है ये लड़की, तुझे पदमिनी नाईका होना है कि रणचंडी? शाम तलक आंगन में क्लास लगी मेरी, स्त्री सुबोधिनी श्रिंखला वाली, मैंने कहा, मुझको कोई नहीं होना, मैं कोई नहीं ही भली, मगर कहे देती हूँ नन्ना, अगर मुझे अमर फल मिला, तो मैं उसे तुम्हारे इसी हसिये से आठ फांक काटूंगी, बाटूंगी एक एक फांक, जहां जहां दिल चाहे, क्या करूंगी अकेली ही अमर होकर? मुझको कवाना नहीं है, बेकार ही साथियों से भी छड़कर, कवाना मतलब कवा की तरह केले हैं, और सुनो ए नन्ना, एक फांक तुमको भी दूंगी, अपने अमर फल से, के वो भी दिन देखने को तुम जिन्दा रहो, जबकि रानी पिंग लाएं ही जोगधार लेंगी, चल देंगे छोड़ चाड़ कर ऐसे घंचक कर राजाओं को, जो जरा सी बात पर हो जाते हों जामे के बाहर, इस बात पर मेरी नानी अपने सुबुक मुख में पान डाल मुस्काई, संग संग उनके फिर मुस्का दी, सब ओड़तें ऐसे राजाओं की, जो जरा सी बात पर हथे से उखड़ कर हो जाते थे जामे के बाहर, आज सोचती हूँ, क्या होता है या मरफल, जो कि किसी कर्म फल की तरह नहीं बाटा जा सकता है, नहीं काटा, शायद जीवन के मर्म की समझ है, जो कि किसी के समझाए गले नहीं उतरती, जीवन के निवड तर्छनों में कुटरता है आदमी इसे तो ही गले से उतरती है रसधार छोड़ती हुई, सीचती हुई रस से पोर-पोर होते हैं केवल एहसास अमर, बाकी सब जाता है छूट इसी अमरफल के रसधार से सिच कर हंस अकेला जाई, भीक्षा दे दे माई, बहुत कनफटे दोगी देखें हैं बच्पन में सारंगी पर गाता हमल फोर की अंतिम कविता का नाम है कशीर्शक है विस्फोट पहला बम फोरती है, जब भी हम अलगाओं की भाशा बोलते हैं उस भाशा की बारे में ऐसी जब भाशा का काम तो जूर ना है लेकिन जब अलगाओं की भाशा बूली जाती है तब की बार पहला बम फोरती है हरदम भाशा ही उंगली उठा कर उंगली जो एक साम एक सामने वाले पर उठती है तो चार अपनी तरफ नेस्त नाबूत तहस नहस ध्वास्त प्राण निल बटा सन्नाटा प्रलैलीन भाशा की अलग-अलग जेबों में अलग-अलग पॉकेट बन विस फोर्ट अर्थों अनर्थों का टुकुर टुकुर देख रहे हैं शब्द सारे सब कुछ है धुआ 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 जिन्दगी फिर पढ़ रही है ककहरा याद आ रहे हैं आइंस्टीन तीसरा युद्ध जो हुआ तो चौथा पाशान युग के हथियारों से ही लड़ा जाएगा भीम-बैटका की पहाडियां टुकुर टुकुर देखती रहेंगी की कैसे विस फोर्ट के एन एक मिनट पहले किसी ने वादा किया था जिन्दगी का पहला वादा घास की साधगी और रिदय की पूरी सच्चाई से खाई थी साथ साथ जीने और मरने की कस्मे विस फोर्ट के एन एक मिनट पहले किसी ने चूमा था नवजात का मात था विसफोट के एन एक मिनट पहले कोई सत्यकाम जीता था सरवोच्चन आयाले से लोख हित का कोई मुकद्मा तीस बरस के अनुपम धीरज के बाद पहला ही नंबर घुमाया था विसफोट के एन एक मिनट पहले बिसफोट के एन एक मिनट पहले नलंदा पुस्तकाले की जली हुई छोकथट पर बुद्ध मिले थे अनामिका नाम की पगली औरत को नलंदा की वे किताबें बुद्ध को खेरे खड़ी थी बुद्ध को खेरे खड़े थे दंगों में जिबह हुए मासूम बच्चे के पैसे बचा के वही चिम्टा जो उसके खिच्चे गले में घुसेडा गया चतुरंगिनी सेना में जैसे हाथी बढ़ा करता था बोच्छार तीरों की हर तरफ से जेलता प्रशनों से घिरे हुए बुद्ध चल रहे थे उस पागल औरत ने भी प्रशन दागा हे भनते नहीं जानती मेरे जीवन का हासिल क्या जीने की तैयारी में सारी जिंदगी गई मेरे सगे थे वही जिनकी मैं सगी न हुई मेरे वे सारे संबंध जो बन ही नहीं पाए वे मुलाकातें जो हुई ही नहीं वे रस्ते जो मुझसे छूट गए या मैंने छोड़ दिये, उड़के दर्वाजे जो खोली नहीं मैंने, श्रंद जो उचारे नहीं और प्रस्ताव जो विचारे नहीं, मेरे सगे थे वही जिनकी मैं सगी न हुई। रोज आधी रात को फूलती है जब कुमुदनी, मेरी हताहत शिराओं में तो तूट जाती है नीद, एक पक्षी चीफता है कहीं विरदग्द, आसमान भी किसी आहत जटायूसा बस गिरा ही चाहता है मेरे कंधों पर, और रिदय में उमरता है सन्नाटा प्रलय मेगसा, कब तक चलेगा भला ऐसा, क्या है उपाय शांतिका, बाहर या भीतर रिदय के हृदय में कैसे सधे मैत्री, मदिर मौन से शब्द की, श्याम विवर वाले स्तंभन से मीरा की महाप्राण यतिगति की, प्रकृति से विक्रति की, आकाश से धर्ती की मैत्री, दुख के दारुण दावानल से सुख स्वपन की जीसियों की, आग से पानी की कैसे सधे मैत्री, जो इतने दिन नहीं सधी, कैसे माने की सधेगी ही, कुछ कहा था बुद्ध ने फिर से, कानों के कान में कहीं, विस्फोट के एन, एक मिनट पेन। बहुत बहुत भन्यवाद अनुपा मड़ाम, अनामी का मड़ाम, अभी हमारे NCRT में एक चल रहा है, करिकुलार लोड कर लेकर चिंतन, सोचिए, कभी भाषा और साहित्य अगर ऐसे हो, तो ये कभी लोड महसुस हो सकता है, कभी नहीं हो सकता है, हम लोड कम करने के लिए हम सोच रहे हैं, अगर भाषा और साहित्य से भर दिया जाए हमारा करिकुलार, तो वो लोड नहीं होगा, वो उनका लिबरेशन होगा, वो और हलके महसुस करेंगे, इतने अच्छे भावना से गदगद होकर, आप से और आप दुनों से कविताओं के इस आप लोगों के आवाज को सुनकर ही ऐसा लगा कि ये सच में हमारा आज का दिन ये भाषा उत्सव है, भाषा का उत्सव है, उत्सव में जो आनन्द आना चाहिए, हमको आज पूरी तरह से यहां पर उस आनन्द को हम प्राप्त हुए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हुए, एक आखरी छोटा सा एक कथा, अभी दो गीत हो चुके हैं हमारे विद्यार्थियों से, अभी एक कथा के लिए मैं मैं आमंत्रित करता हों काव्या को, आसमीज भाषा की ये कथा है, प्रस्त प्रश्त करें करते हैं. Good afternoon everyone, I would like to greet you in आसमीज, आजी ओंतरास्ट्रियो मात्रिवादी बहुत मौय हुको लूलॉई हुबेसाग या पनकोरिसूख, I greet you my heartfelt wishes to everyone on this international mother language day. this is a folk tale which is collected and published by Lakshminad Bajboruwa and it is a very 20-line short story I would narrate it in Assamese and then a brief summary in English I would narrate it in Assamese and then a brief summary I would narrate it in Assamese and then a brief summary I would narrate it in Assamese and then a brief summary I would narrate it in Assamese and then a brief summary I would narrate it in Assamese and then a brief summary I would narrate it in Assamese and then a brief summary I would narrate it in Assamese and then a brief summary translated by me, a small translation and it goes like once upon a time there was innocent old man one day he was planting some tapioca in this garden when a fox noticed him the clever fox approached the old man and told him that this is not the way to plant he should boil them first and then place them in between some dried leaves and then plant it further said further the fox said that the tapioca would grow within a night and he can have them as a feast next day the innocent old man did so and went to sleep the fox arrived in the garden with silent steps and ate up all the tapioca that night the next morning when the old man went to his garden and he was shocked to see that all his tapioca were uprooted and only the west were there the west remains were there so the old man realized his foolishness and this story is also contains a moral that is like you should not be trusting strangers so blindly so that you succumb to the pitfall of foolishness thank you कि अज़ोंवाद काव्या असमीशी भाषा में सबको एक सुनाया काफी कुछ समझ में आ रहा था कि हमारी भाषा है एक दूसरे से सब जूरी हुई भाषा ही है एक दूसरे बहुत अलग नहीं है थोड़ा सा ध्यान दे के सुनेंगे तो बिल्कुत समझ में आता है